हेलो फ्रेंड्स मैं इस अंजिना सोनी और मेरे चैनल को में ड्राइंग में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं फिर कुछ नया लेकर के आई हूं आपके सामने मैं आज आपको एक छोट असा पपी बनाना सिखाऊंगी पपी मिल्स डॉग का बच्चा जो बच्चों क देखते उनको बहुत खुशी होती है उनको देख करके तो मैं उसी टाइप से आपको छोट असा प्याशा पपी बनाना सिखाऊंगी उसके लिए कुछ नहीं करना है हमें बहुत इजी हैं बहुत आसान है हम जीरो नंबर से एक डॉगी को बनाना सिखेंगे सबसे पहले हमे एक जीरो शेप का सरकल बनाना है इस तरीके से इसे बनाने के बाद बीच में एक और सरकल जीरो का बनाना है ये बनाने के बाद हमें इधर से और इधर से इस तरह से टू लाइन्स करनी है अब हम इसकी नोज बनाने है नोज के लिए कुछ भी नहीं है बहुत इजी है ये ब उसको टच करते हुए ही बनाना चाहिए, आइस के बीच वाला पोर्शन ये इस तरीके से आप बना देंगे और थोड़ा सा हलका शेड कर देंगे, इसको करने के बार आपको थ्री लाइन, वान, टू और लास थोड़ी छोटी बनाते हुए, सीध ही एक स्टेट लाइन बनाने हैं, इसको करने के बार आपको इसके टू इयर्स बनाने हैं, ये इस तरीके, ये बन गए इसके इयर्स, इयर्स को आप वापस से वह हलका से ड्रॉ करेंगे, और हलका सा शेड इस तरीके से देंगे, जिससे बच्चों को कलर फिल करना भी साथ में आता जाएगा, इसको करने के बार, आप देखेंगे, हम इसकी बॉडी की पीछे की शेप बनाने लेकिन इसको बंतो फिले 1,2,3 लाइनिंग इसको इस तरीके से देनी है, फिर इसकी पीछे की बॉडी को कैसे कवर करना, आप देखिए, उचने करना ऐसे, हल्का शेप यूँ, यूँ, सीदी लाइन, फि यहां से हमें स्ट्रेट स्ट्रेट के साथ में यह यहां से इस तरीके से डशेश करना है फिर इसमें हलक सी लाइन इस तरीके से दे देंगा और इसकी फूट पैर को वड़क का इस तरीके से बनाते हुए हलक अशियर दे देगा थाम कि बच्चों को थोड़ा सा इसमें ड्रैंग का मजा आज आएगा वह साथ में इदर से भी 1, 2, 3 लाइन चोट इसे लाइन आप यहाँ दे सकते हैं तो आप देख सकते हैं मेरा डॉक वापस से रैडी है और वही बात डॉक मेंस बच्चों को सिखाएंगे कुट्टा तो मेरा डॉक रैडी है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज आप इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइबर कीजिए थैंक यू झाल